तो एब्लाउस के अंदर तुर्पाई करना तो तुर्पाई करने का मैं आज आपको एक न्यू तरीका बताने वाली हूँ ठीके तो इसके देखिए इस ब्लाउस की मैंने कटिंग और स्टिचिंग वीडियो पहले अपलोड कर दी है अगर आपने नहीं देखा है तो आप आज मैं आपको बताने वाली हूँ इसके अंदर तुर्पाई करने का एक नया तरीका तो यह देखिए यहां पर मैं इस पर तुर्पाई करके बताने वाली हूँ आपको और इसके पाइपिन भी मैंने बहुत अच्छे से करिए तो देखिए यहां पर अब इसमें तुर्प अगर आप देखना चाहते हूं तो देख सकते हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी लिंक देदूगी और मैंने तुर्पाई भी इसमें पाइपिन भी बहुत अच्छे से बनाई है अगर आप वह भी देखना चाहते हूं परफेक्ट पाइपिन आप कैसे निकाल सकते समया तो इसकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी और आप देखना चाहते हों तो देख सकते हूं तो यहाँ देखे अभी मैं आपको बताऊंगी इसके अंदर तुर्पाई करना तुब यह देखी यह मैंने जो simple तागा है उसको पे रो लिया है तो आपका जो तागा है वो single रहना चाहिए और इस पे मैंने एक dot लगा ली है पीछे की तरफ ठीके और अब देखे अब हमें क्या करना है यहां से हमें इसको शुरू करना है तुर्पाई करना तो तागे को हमें इस तरीके से लेंगे और इस तरीके से हम इसमें तुर्पाई करना शुरू करेंगे और अब देखे यहां पे हम इस तरीके से तुर्पाई करेंगे तो सबसे पहले आपके पास जितना भी तागा हो उस साब से आप यहां पे तुर्पाई कीजिए अब देखिए अब आपको क्या करना है यहां पे आपको इस तरीके से एक डोट लगा देनी है यानि आप जब भी तुर्पाई करो तो आप एक सुई के अंदर आप जितना भी तुर्पाई कर सकते हो तो यहां पे देखिए एक डोट लगा देंगे अब अब फिर से ही आप तुर्पाई करना शुरू करेंगे आप चाहो तो एक सुई में आप जितना ब्लाउस कवर कर सकते हूँ इसे साब से भी आप तुर्पाई कर सकते हूँ आपको सिंगल तागे से ही करनी है ठीक है और यहाँ पर इसे तरीके से आपको यह ट्रिक फोलो करनी है यहाँ पर आपको थोड़ा सा हलका सा तागा लेना है ब्लाउस को लेना है सुई के अंदर ठीक है और इस तरीके से आपको यही ट्रिक फोलो करनी है फिर आपको इस तरीके से निकालना है यहां से झालना झाल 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 झाल